Hello friend, welcome to the channel pharmacy dictionary. आप देख रहे हैं हमारा मेडिसिन रिव्यू एक्सक्लूसिव सीरीज। इस सीरीज में हम बात करते हैं दिए गए ड्रग का स्पेसिफिक मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, उनके इंडिविजुअल कॉन्स्टिट्यूएंट्स के बारे में। साथ में ये भी देखते हैं कि जो दवाई आप ले रहे हैं, लेने वाले हैं, या फिर आपके डॉक्टर ने किसी अपने परिचित को प्रिस्क्राइब किया है, तो वो किस किस केस में प्रिस्क्राइब किया जाता है, कैसे वो, वो उस प्रॉब्लम को ठीक करता है जिस प्रॉब्लम के लिए आपने वो लिया हुआ है। मैं एक registered pharmacist cum professional pharmacologist हूं। मेरे पास 11 साल का टीचिंग एक्सपीरियंस है इन रेस्पेक्ट टू फार्माकोलॉजी। इसलिए इस वीडियो में जो भी आपको बताता हूं पूरी ऑथेंटिसिटी और पूरी जिम्मेदारी के साथ बताता हूं। सेल्फ मेडिकेशन कभी मत करिएगा। जब हम बात करते हैं हमारे शरीर की, तो ये एक ऐसा कॉम्प्लेक्स हिस्सा है जहां पे हर एक पार्ट, हर एक ऑर्गन एक दूसरे के साथ मिल करके काम करता रहता है। कभी कभार ऐसा होता है कि आप जाने अनजाने में किसी ऐसे ऑब्जेक्ट के कांटेक्ट में आ जाते हैं जो आपकी बॉडी में एंटर करके आपकी बॉडी के पर्टिकुलर पार्ट या more than the one part को अफेक्ट कर देता है। अब इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे मैं कोई काम कर रहा हूं, काम करते करते मैंने किसी ऐसी सरफेस को टच कर दिया जो गंदगी रखी हुई है। अब मुझे ये नहीं पता कि उस गंदगी में कौन-कौन से माइक्रोज्म है। उसको टच करने के बाद मैंने उसी हाथ से अपनी आंखों में, मुंह में या कोई बॉडी के सेंसिटिव पार्ट में टच कर दिया, तो वो जो कंटामिनेशन था, वो जो माइक्रोब्स था, अब मेरे अंदर आ चुका है। यही थे हमने कोविड नाइनटीन के केस में देखा है। तो रीजन चाहे कोई भी हो, आपकी बॉडी को अफेक्ट करने वाले कई अलग-अलग तरीके के माइक्रोऑर्गेनिज्म होते हैं, including bacteria, fungus, virus etcetera. लेकिन आज हम बात करेंगे बैक्टीरिया के रेस्पेक्ट में। तो अब जब अभी भी बैक्टीरिया आपके बॉडी में आता है तो इसे हम कहते हैं एक ऐसा कंडीशन जहां पे आप इन्फेक्टेड हो गए हो उस पर्टिकुलर टाइप ऑफ बैक्टीरिया से। इन्फेक्टेड हो गए हो यानी कि इन्फेक्शन कॉज हो गया है। अब ये इन्फेक्शन अलग-अलग शरीर के हिस्से में हो सकता है और अलग-अलग प्रॉब्लम से आप फेस कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, आपको ब्रेन का इन्फेक्शन विथ इन्फ्लामेशन जिसे हम meningitis कहते हैं, ear infection, nose infection, mouth infection, throat infection, lung infection, GI infection, genito urinary tract infection, STD जैसे कई अलग-अलग केसेस हो सकते हैं। यहाँ पे ये जो आज का ड्रग है वो इनमें से काफी कुछ को मैनेज करने में करता है। बात यहाँ पे खत्म नहीं होती, बल्कि असल में अब शुरू होती है। जब कभी भी आप अपने बॉडी का किसी भी हिस्से को ऑपरेट करवाते हैं, चाहे वो छोटा सा टांका हो या फिर सी सेक्शन की डिलीवरी हो या फिर कोई पार्ट की स्पेसिफिक ऑपरेशन हो, चाहे पाइल्स हो या कोई और पार्ट हो, जब कभी भी ऑपरेशन कराते हैं ना तो चांसेस बढ़ जाते हैं कि उस पर्टिकुलर पार्ट में, क्योंकि वहां पे कट होने वाला है, कट होगा मतलब वो पार्ट एक्सपोज हो गया है। जब कभी भी ऐसा होगा तो वो, वो particular part infectious agent bacteria के कॉन्टेक्ट में आने की ज्यादा संभावना, पॉसिबिलिटीज रखता है। ऐसे केस में वहां पे पस, ब्लड, फीकल मटेरियल या कोई भी और organic material depending on the location in your body, वो उस बैक्टीरिया के ग्रोथ को सपोर्ट करता है। इस तरीके से बैक्टीरियल इन्फेक्शन बढ़ते जाते हैं और अगर इसे या तो पहले से मैनेज नहीं किया गया या बाद में मैनेज नहीं किया गया तो ये सेप्सिस कॉज करेगा और वो जगह भरने के बजाय बढ़ने लगेगा।
और उसमें कई मवाद, पस ऐसे बनने लगेंगे जो कि बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो ऐसे चांसेस क्यों होते हैं? जब आप सर्जरी करते हो तो कट तो लगना ही लगना है, तो फिर ऐसे चांसेस बाद में क्यों डेवलप होते हैं कि वहां पे सेप्सिस होती है? इसका कारण सिर्फ और सिर्फ एक है, वह है हाइजीन का मेंटेन ना करना, और दूसरा आपकी बॉडी में जो बैक्टीरिया आ गए हैं उसको सही समय पे इरेडिकेट नहीं करना। तो ये तो हो गई प्रॉब्लम की वजह। अब इसे कैसे ठीक कर सकते हैं? सिंपल सा ऑप्शन है, आपको during the operative procedure as per the guidance of your medical practitioner कुछ स्पेसिफिक ड्रग्स दिए जाते हैं, जिसे हम ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibiotic या तो नैरो स्पेक्ट्रम antibiotic, ओवरऑल बोला जाए तो अच्छा रहेगा कि मैं एक वर्ड यूज करूं, antibiotic आपको दिया जाता है। ये antibiotic क्लास है, माने कि ऐसे ड्रग की क्लास है जिसका यूज हम तब करते हैं जब आपकी बॉडी में किसी भी बैक्टीरिया की ग्रोथ से होने वाले इन्फेक्शन से अब आपको बचाना है। वो पूरी की पूरी ड्रग इसी कैटेगरी में रखी जाती है एंटीबायोटिक्स में। अब डोजेस फॉर्म के अकॉर्डिंगली अलग-अलग हो सकता है, टैबलेट हो सकते हैं, कैप्सूल हो सकता है, या तो इस तरह का इंजेक्टेबल प्रोडक्ट हो सकता है। दैट्स डिपेंड्स कि सिचुएशन क्या है, डिमांड क्या है, आवश्यकता क्या है, उसके हिसाब से बदलता रहता है। आज मेरे हाथ में जो प्रोडक्ट है वो ऐसा ही antibiotic का एग्जाम्पल है जो कि आपको ऊपर बताए गए इन्फेक्शन जैसे meningitis, ear infection, eyes infection, nose, mouth, throat, lungs, GI, ऐसे अलग-अलग इन्फेक्शन के साथ में during the process of operation या इवन आफ्टर ऑपरेटिव प्रोसीजर होने वाले इन्फेक्शन को काफी कम करने में मदद करता है। ये एक ऐसा ड्रग है जो इन्फेक्शन को कम करके बैक्टीरिया की ग्रोथ को सप्रेस करेगा या तो ओवरऑल बैक्टीरिया को खत्म करने में मदद करता है। ये हो गया आज के ड्रग का बेसिक इंट्रोडक्शन। अब लगे हाथ ये भी जान लें कि मैं आखिर इतना जिसके बारे में बात कर रहा हूं उसका ब्रांड नेम क्या है, इसके एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट क्या है और इसके अंदर आपको क्या मिलेगा और ये काम कैसे करता है। मेरे हाथ में जो आज का ड्रग है वो इंजेक्टेबल प्रोडक्ट है और इसका जो ब्रांड नेम है वह आपका meromac. Meromac एक ब्रांड नेम है जिसे मैक्लियोड्स ने बनाया है और इस meromac के अंदर एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट कौन सा है, यह है आपका Meropenem. नाम से ही समझ में आ रहा है कि Meropenem होगा और ये एक इंजेक्शन है, यानी कि इसे आप ऑरली नहीं ले सकते, इंजेक्ट करना पड़ेगा। और इंजेक्ट में भी अलग-अलग पार्ट्स है ना, सबक्यूटेनियस है, आईवी है, आईएम है, आईपी है। ये कौन सा रूट फॉलो करेगा? ये फॉलो करेगा आपका आईवी, इंट्रावीनस रूट से ही इसको देना है। जैसे मैंने एक और एक विज्ञापन बनाया था जिसमें हमने बताया था कि उस विज्ञापन में यह समझाने की कोशिश करी गई थी कि अलग-अलग रूट पे अलग-अलग दोगे तो कैसे अलग-अलग इफेक्ट पड़ेगा, वही मैंने दूसरे से कोरिलेट किया था। तो आपको इसको आईवी ही देना है। मोनोसेफ के बारे में भी मैंने बात किया था, वो आईवी आईएम दोनों दे सकते थे, लेकिन इसको सिर्फ आईवी ही देना है। चलिए अब हम बात करें कि इस पैकेट के अंदर आपको क्या-क्या मिलेगा विद their respective concentration. अगर आप बात करते हो एक्टिव इंग्रेडिएंट की, तो each vial contains Meropenem Indian pharmacopoeia की गाइडलाइन के अकॉर्डिंगली ये आपको मिलेगा 90.2 मिलीग्राम। अब इसको यूज कैसे करना है, इसके अंदर आपको पहले की तरह कुछ स्पेसिफिक प्रोडक्ट के असेंबली मिलेगी। ये रेडी टू यूज नहीं है, हमको इसको रिकॉन्स्टिट्यूट करना पड़ेगा। सबसे पहले तो आपको मिलेगा एक शीशी इस शीशी में होगा आज का ड्रग Meropenem. ये ड्राई पाउडर के फॉर्म में है तो इसे तो आप इंजेक्शन में दे नहीं सकते, इसको हमको सॉल्युबल करना पड़ेगा, यानी कि इसको थोड़ा सा पानी डाल करके डिसॉल्व करना पड़ेगा। तो कोई भी पानी आप यूज मत करिएगा, इसके साथ एक वाटर फॉर इंजेक्शन आता है, इसी वाटर फॉर इंजेक्शन को लेकर के यूज करना है। इस पर लिखा हुआ है डायरेक्शन फॉर यूज में, The powder to be reconstituted with 20 ml of sterile water for injection. इसमें का 20 ml आपको लेना है, इस बॉटल में इंजेक्ट करना है और उसको अच्छे से शेक करना है, इतने अच्छे से शेक करना है कि उसमें कोई भी पार्टिकल रिमेनिंग कंडीशन में ना रह पाए। उसके बाद जब ये पूरी तरह से डिसॉल्व हो जाएगा तो आपके डॉक्टर के सजेशन के अकॉर्डिंगली जितना एमएल आपको देने को कहा गया है, जितना उसका डोज है, उतना आप दे सकते हैं। इसके साथ साथ आपको एक इंफॉर्मेशन लीफलेट भी मिलेगी, इसी के अंदर पर्ची मिलेगी जिसमें इसकी पूरी जानकारी होगी। अगर आप मेडिकल पैरामेडिकल के स्टूडेंट्स हैं तो आपको वो बहुत काम आएगा क्योंकि इसमें कंप्लीट फार्माकोलॉजी मिलेगी। बट अगर आप जनरल पब्लिक हैं, इंग्लिश समझ सकते हैं और पढ़ने का समझने का इच्छा रखते हैं तो भी आप पढ़ सकते हैं, अदरवाइज आपके कोई विशेष काम का नहीं होगा। तो ये तो आज का ड्रग हो गया। यहाँ पे याद रखिएगा कि मैक्सिमम जो ऐसे एंटीबायोटिक्स होते हैं, इंजेक्टेबल होते हैं, वो या तो ओरल दिए जाएं या तो इंजेक्टेबल दिया जाए, डजेंट मैटर। मैंने बोल दिया पहले इंजेक्टेबल, लेकिन वो most of the cases, not always, powder के फॉर्म में होते हैं। ये इसलिए होते हैं क्योंकि इनकी, इनकी लाइफ बढ़ जाती है और बाद में हम इसको लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं विद इन their expiry date. लेकिन अगर एक बार आपने सॉल्युबल किया, विशेष बात, एक बार आपने इसको रिकॉन्स्टिट्यूट किया अभी और मान लो पूरी सीसी भर गई एग्जाम्पल के लिए, और आपने से कुछ इसमें से यूज किया, बचा हुआ है, तो आप सोचोगे कि मैं रख देता हूं, कल परसों किसी और के काम आ जाएगा। ऐसा नहीं करना है। जब आपने इस पानी को इसमें मिला के सॉल्युबलाइज कर दिया, रिकॉन्स्टिट्यूट कर दिया, इसे उसी समय यूज करना है। अगर कुछ हिस्सा बच जाए तो दोनों को डिस्कार्ड करना है, वाटर को भी डिस्कार्ड करना है और इस सॉल्यूशन को भी डिस्कार्ड करना है, क्योंकि वाटर में आप प्रिकिंग कर चुके हो, प्रिकिंग हो गई, छेद हो गया तो माइक्रोज्म आ सकता है, इसलिए एक ही बार यूज करिएगा। अब बारी आती है इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की। तो antibiotic के मैकेनिज्म ऑफ एक्शन को समझाने के लिए मैं आपको एक लाइव डेमो देने वाला हूं। मुझे बस एक मिनट का मौका दीजिए, मैं अपनी तैयारी करके आता हूं। मैं अपनी तैयारी के साथ वापस आ गया हूं। अब आप ये सोच रहे हो कि मेरे हाथ में बलून और एक छोटा सा प्रिकर क्यों रखा हुआ है, मैं आपको समझाता हूं। आज का जो हमारा ड्रग है ना, वो है तो antibiotic, लेकिन इसका जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है वो क्या है उसका समझते हैं। पहले मुझे समझाने दीजिए कि antibiotic होता क्या है। Antibiotic मतलब ऐसे एजेंट जो कि आपकी बॉडी में या किसी भी एनिमल की बॉडी में ग्रो हो रहे बैक्टीरिया को खत्म या उसके ग्रोथ को सप्रेस करने का काम करता है। अगर वो antibiotic उस बैक्टीरिया की ग्रोथ को सप्रेस कर रहा है, सप्रेस कर रहा है मतलब जो बैक्टीरिया 2, 4, 6, 8, 12 इस तरह से बढ़ते जाता है ना, 8, 16, 32, उसको रोक देता है। जब आप लोगे तो वो रोक देगा। ये कहलाता है आपका बैक्टीरियोस्टैटिक। लेकिन कुछ antibiotic ऐसे होते हैं जिसको अगर आप देते हो तो वो बैक्टीरिया पूरी तरह से किल हो जाता है, इसी को कहते हैं हम बैक्टीरिसिडल। और आज का जो हमारा ड्रग है वह है बैक्टीरिसिडल का एग्जाम्पल। और इसको क्लास के अंदर रखते हैं, वो कौन सा क्लास है? ये है आपका सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर। ये जो आपका ड्रग है ना, वो बैक्टीरिया के सेल वॉल के सिंथेसिस को इनहिबिट कर देता है। अब इससे क्या फायदा होगा, ये मैंने कई बार बताया है आपको लेकिन फिर भी बताऊंगा क्योंकि ड्रग के रेस्पेक्ट में बताना है मुझे। सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर मतलब ऐसे ड्रग जो कि बैक्टीरिया के सेल वॉल के सिंथेसिस को रोकते हैं। अभी सेल वॉल क्या है? सेल वॉल यानी कि सेल की दीवार। जैसे आपके घर की दीवार आपको कई अलग-अलग फिजिकल इंजरी से बचाती है, हवा, धूल, धक्कड़, पानी, बरसात, इन सब से बचा के रखती है। वैसे ही जो सेल वॉल है वो बैक्टीरिया को बचा के रखता है। और जब तक, जब तक बैक्टीरिया का सेल वॉल है, बैक्टीरिया अपने आप को सेफ करके रखेगा। और आपको अभी यहाँ पर बैक्टीरिया को किल करना है, इसलिए आपको चाहिए कि हर एक वो चीज जो कि बैक्टीरिया को सपोर्ट कर रही है उसे आप हैम्पर करें। तो कईयों में से एक यही है सेल वॉल। तो आपको इस ड्रग से उसकी सेल वॉल की सिंथेसिस रोकनी पड़ेगी। अब जब सेल वॉल ही नहीं रहेगा तो बैक्टीरिया को बचाएगा कैसे? जैसे अगर आपके घर की दीवार ही नहीं रहेगी तो आपको हवा, पानी, धूप, इससे कौन बचाएगा? तो जिस तरीके से आपको प्रोटेक्शन कर रहा है ये दीवार, वैसे ही बैक्टीरिया का सेल वॉल बैक्टीरिया को बचा रहा है। उसी को समझाने के लिए मेरे हाथ में एक बलून है। थोड़ी देर के लिए कल्पना करिए कि आसपास तो इतनी सारी हवाएं हैं, हवाओं का शेप तो आप देख नहीं पा रहे हो, लेकिन उसी हवा को अगर मैंने इस बलून के अंदर डाल के रखा तो आप हवा का शेप बलून के शेप से मैच करता हुआ पा जाओगे। अब यहां पे हमको थोड़ा एज्यूम करने की आवश्यकता है। एज्यूम करिए, कल्पना करिए कि अंदर मैंने जो हवा भरी है वो हवा नहीं है, बल्कि वो बैक्टीरिया के अंदर के ऑर्गेनल्स हैं, उसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं। और जो बाहर का जो मेरा बलून का प्लास्टिक है, जो आउटर लेयर है, ये उसका सेल वॉल है। तो अब मैं इसको अगर टच कर रहा हूं इस तरीके से, या इसको पानी में डुबा रहा हूं, या इसको कहीं और हवा में उछाल रहा हूं, तो अंदर की हवा को बाहर के जो कॉन्टेक्ट है, फिजिकल कॉन्टेक्ट है, या तो पानी है या तो कलर जो भी स्प्रे करोगे, उससे इस हवा को बचाने का काम कौन कर रहा है? ये आपके बलून का आउटर सरफेस। यानी कि आप अंदर के हवा को तब तक कलर्ड नहीं कर सकते, रिलीज नहीं कर सकते, इवन छू नहीं सकते जब तक कि ये बलून के अंदर है। और अगर आपको ऐसा करना ही है तो आपको इस बलून के आउटर लेयर को फोड़ना पड़ेगा। एग्जैक्टली अगर ये बैक्टीरिया है और ये सेल वॉल है तो फिजिकल इंजरी से, केमिकल इंजरी से ये बैक्टीरिया को बचा रहा होगा। और अगर बैक्टीरिया बचा तो आप नहीं बचोगे। तो अगर आपको बचाना है तो बैक्टीरिया को नहीं बचाना पड़ेगा, मारना पड़ेगा। और उसके कई तरीकों में से एक तरीका यह है कि हम उसके सेल वॉल के सिंथेसिस को रोक दें। अभी तो यहां पे बना हुआ है सिंथेसिस, मैं आपको दिखा नहीं पाऊंगा बनता हुआ। एज्यूम करिए कि ये सिंथेसिस को ही अफेक्ट करने वाले हैं हम लोग। तो ये सेल वॉल है। असल बात यह है कि सेल वॉल के इंपॉर्टेंस को हमको समझाना है। अब ये रहा मेरा antibiotic, ये जो अभी आपने देखा ना Meropenem, ये antibiotic है या कोई भी कैटेगरी का antibiotic जिसका मैकेनिज्म सेल वॉल सिंथेसिस को अफेक्ट करने वाला हो गया, तो ये antibiotic है। अगर आप इसे लेते हो तो मुझे डर, डर लग रहा है, सॉरी, <laughs> इसे हमने ब्लास्ट कर दिया। तो इसे आपने ब्लास्ट कर दिया यानी कि अंदर का हवा रिलीज हो गया। और अंदर का अगर हवा रिलीज हो गया तो समझ सकते हो कि ये बैक्टीरिया का जो भी कॉन्स्टिट्यूएंट होगा, इंटरनल ऑर्गेनल्स होंगे, वो भी इसी तरीके से डैमेज हो जाएंगे। तो ये बलून डैमेज हुआ इस प्रिकर के थ्रू, वैसा ही ये बैक्टीरिया डैमेज हुआ इस antibiotic के थ्रू। तो I hope कि आपको जिसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है सरल सिंपल भाषा में समझ में आ गया होगा। और अगर आप मेडिकल के स्टूडेंट हैं, पैरामेडिकल के स्टूडेंट हैं, Pharmacy के स्टूडेंट हैं, तो डेफिनेटली अब अपने एग्जाम में आप बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर पाएंगे याद रखने की जरूरत नहीं है, समझने की जरूरत है। तो thank you so much for watching this video. नमस्कार, टेक केयर।